Friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम BEd Entrance Exam के हिंदी के सर्वनाम तथा विशेषण से संबंधित कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी हैं, तो उनको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, राम ने कहा कि वह बाजार जा रहा है, इस वाक्य में वह क्या है? संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है या फिर अव्यय है। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में कहा गया है कि राम ने कहा कि वह बाजार जा रहा है, हमें बताना है कि इसमें वह शब्द है वो हमें क्या इंडिकेट करता है। तो फ्रेंड, वह शब्द जो है वो हमें बताता है सर्वनाम, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सर्वनाम का भेद नहीं है? यानी कि आपको बताना है सर्वनाम के जो भेद है निम्न में से कौन सा नहीं है, निजवाचक, प्रश्नवाचक, गुणवाचक या पुरुषवाचक। तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, गुणवाचक सर्वनाम का भेद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है, सब कुत्ते एक साथ दौड़ रहे हैं, इस वाक्य में कौन सा विशेषण है? ऑप्शंस हैं अनिश्चित संख्यात्मक, गुणवाचक, परिमाणात्मक, परिमाणवाचक या फिर सार्वनामिक। तो फ्रेंड्स, इसमें हमें बताना है, तो ऑप्शन यहाँ पर ए हमारा राइट आंसर है, अनिश्चित संख्यात्मक है, क्योंकि सब कुत्ते एक साथ दौड़ रहे हैं, सब कुत्ते में हमें नहीं पता कि कितनी संख्या में जो कुत्ते हैं वो दौड़ रहे हैं, तो अनिश्चित संख्यात्मक इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, मैं अपने आप काम कर लूंगा, मैं आप शब्द कौन सा सर्वनाम है? निजवाचक है, पुरुषवाचक है, संबंधवाचक है या फिर निश्चयवाचक है। तो फ्रेंड्स, इसमें कहा गया है कि मैं अपने आप काम कर लूंगा और हमें आप इंडिकेट करके बताया गया है कि आपका सर्वनाम बताना है। तो फ्रेंड्स, आपका जो सर्वनाम है वो है निजवाचक, क्योंकि वो खुद निज खुद के लिए यूज किया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए क्या है हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि आलस्य शब्द का विशेषण क्या होगा? आलसी, अलस, आलसीपन या फिर आलस। तो फ्रेंड्स, राइट आंसर होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी, आलस। यहाँ पे आलस्य का विशेषण है। नेक्स्ट आते हैं, सर्वनाम के भेदों की संख्या क्या है? पांच है, चार है, छह है या सात है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सर्वनाम के भेदों की संख्या पूछी गई है तो वो है छह। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हम सी हम यहाँ पर हमारा क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट है, प्रश्नवाचक सर्वनाम का उदाहरण क्या होगा? जो, वे, कौन या आप। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप इजीली बता सकते हैं कि जो यहाँ पे प्रश्नवाचक शब्द है वो सिर्फ एक ही यूज किया गया है, वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी, कौन। नेक्स्ट आते हैं।
अब इस क्वेश्चन में हमें बताया गया है मैं किस प्रकार का सर्वनाम है, निजवाचक, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक या फिर अनिश्चयवाचक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें बताना है कि मैं किस प्रकार का सर्वनाम है, तो मैं जो है वो निजवाचक का उदाहरण है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, कोई किस प्रकार के सर्वनाम का उदाहरण है। तो हमें बताना है कोई जो है वो किस प्रकार के सर्वनाम का उदाहरण है, प्रश्नवाचक का है, अनिश्चयवाचक का है, संबंधवाचक का है या फिर निजवाचक सर्वनाम का है। तो friends right answer option number B, ये हमारा अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, क्योंकि कोई के लिए हमें पता नहीं है हम कि हम किसके लिए यूज कर रहे हैं, बस कोई है जिसका हमें अभी कोई भी हम उसके बारे में निश्चित नहीं बता सकते कि कौन है। ठीक है, नेक्स्ट है कौन आ रहा है, इस वाक्य में कौन कौन सा सर्वनाम है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कौन हमें बताना है, निजवाचक है, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक या फिर प्रश्नवाचक। तो फ्रेंड्स ये रिपीट हो गया है, तो हम बता सके इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, अनिश्चयवाचक। यहाँ पे कौन आ रहा है, अभी यहाँ पे निश्चित नहीं है कि कौन आ रहा है, उसको पता नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन जो सी होगा वो हमारा राइट आंसर होगा, अनिश्चय है ये अभी। वह अच्छा है, वह वाक्य में वह कौन सा सर्वनाम है, निजवाचक, प्रश्नवाचक, पुरुषवाचक या फिर निश्चयवाचक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात की गई है वह अच्छा है में वह बताना है क्या है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो वह यूज किया गया है वो ऑप्शन डी राइट आंसर है, निश्चयवाचक है वह। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, आप आजकल कहाँ हैं, इस वाक्य में आप कौन सा सर्वनाम है। तो फ्रेंड्स ऑप्शंस हैं निजवाचक, प्रश्नवाचक, पुरुषवाचक या फिर संबंधवाचक। तो राइट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, निजवाचक। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अनिश्चयवाचक सर्वनाम नहीं है। कुछ भी, कुछ ना कुछ, सब कुछ, जो वह। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, जो वह है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वे किस प्रकार का सर्वनाम है, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक या फिर पुरुषवाचक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात करें तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा पुरुषवाचक। नेक्स्ट है, जो सो किस प्रकार का सर्वनाम है, संबंधवाचक है, प्रश्नवाचक है, निश्चयवाचक है या फिर अनिश्चयवाचक है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, संबंधवाचक। नेक्स्ट आते हैं, तुम्हारा किस सर्वनाम का उदाहरण है? संबंधवाचक है, पुरुषवाचक है, प्रश्नवाचक है या फिर अनिश्चयवाचक है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, संबंधवाचक। नेक्स्ट है, मुझे पुरुषवाचक सर्वनाम के किस रूप का शब्द है? उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए राइट होगा यहाँ पे उत्तम पुरुष। मुझे में यहाँ पे उत्तम पुरुष पुरुषवाचक सर्वनाम का यूज किया गया है। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर, यह कौन सा सर्वनाम है? पुरुषवाचक है, निजवाचक है, निश्चयवाचक है या फिर संबंधवाचक है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, निजवा निश्चयवाचक। नेक्स्ट है, विशेषण किस शब्द की विशेषता बताते हैं? संज्ञा की, सर्वनाम की, संज्ञा तथा सर्वनाम या फिर क्रिया की। तो फ्रेंड जो विशेषण होते हैं वो हमें विशेषता बताते हैं संज्ञा तथा सर्वनाम की। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विशेषण के कितने भेद होते हैं? तीन, चार, दो या पांच। तो फ्रेंड्स विशेषण के जो भेद बताए गए हैं वो बताए गए हैं तीन। अब आपको बताना है कि वो कौन कौन से हैं विशेषण के भेद। तो आप बताइएगा। यहाँ पर अगर मैं आपके साथ डिस्कस करूं तो फ्रेंड्स विशेषण के तीन भेद है, वो है सार्वनामिक विशेषण, गुणवाचक विशेषण और संख्यावाचक विशेषण। ठीक है, आप इनको नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में से कौन गुणवाचक विशेषण नहीं है? तो हमें गुणवाचक विशेषण बताना है। तो ऑप्शंस हैं टिकाऊ, गुजराती, प्रत्येक या लंबा। तो फ्रेंड यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रत्येक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन संख्यावाचक विशेषण का भेद नहीं है? संख्यावाचक का भेद नहीं है तो ऑप्शंस हैं गण गणनावाचक, समुदाय बोधक, निजवाचक या फिर क्रमवाचक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर होगा, निजवाचक। यहाँ पर संख्यावाचक विशेषण का भेद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन गुणवाचक विशेषण नहीं है? गोल, अधिक, नुकीला, भीतरी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, अधिक। नेक्स्ट है, कुछ बहुत किस प्रकार का विशेषण है? प्रत्येक बोधक, गणनावाचक, क्रमवाचक या फिर अनिश्चयवाचक। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा अनिश्चयवाचक, क्योंकि कुछ बहुत में यहाँ पे निश्चय नहीं है किसी भी चीज का, अनिश्चय है, तो यहाँ पे निश्चयवाचक बहुत विशेषण का यूज किया गया है। आज की वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन होगा फ्रेंड्स, इसके बाद हम जो रिमेनिंग क्वेश्चन है उसको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन है, सार्वनामिक विशेषण किसे कहते हैं या कहते हैं? जो शब्द संज्ञा के पहले आता है या फिर जो शब्द संज्ञा के बाद आते हैं या फिर जो शब्द सर्वनाम के बाद आते हैं या फिर ये शब्द वाक्य में नहीं आते।
तो फ्रेंड्स सार्वजनिक विशेषण की बात करें यहाँ पर तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सार्वजनिक विशेषण वो विशेषण होते हैं जो शब्द संज्ञा के पहले आते हैं। तो फ्रेंड्स ये था इसका right answer option number A. I hope निम्नलिखित में से कौन व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द नहीं है? तो हमें यहाँ बताना है कि जो व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द है इसमें से कौन सा नहीं है। पटना, रामायण, औरत या फिर गंगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको बताना है नहीं, तो याद याद रखिएगा नहीं यहाँ पे वर्ड दे रखा है, तो राइट आंसर होगा आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, ये व्यक्तिवाचक नहीं है। बाकी पटना, रामायण और गंगा व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। नेक्स्ट है पंडित से भाववाचक संज्ञा है। अब पंडित से भाववाचक संज्ञा में बतानी है पांडित्य, पंडिताई, पंडिताऊ या ये सभी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पांडित्य भी बन सकता है, पांडिताई भी बन सकता है और पंडिताऊ भी हो सकता है। तो ये सारे ही ऑप्शन सही हैं, तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। निम्नलिखित में से कौन माता की भाववाचक संज्ञा है? यानी माता की भाववाचक संज्ञा में यहाँ बताने हैं। ऑप्शन है मातृत्व, माई, वात्सल्य या फिर माँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे माता की भाववाचक संज्ञा पर अगर हम आए तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो हमारा राइट आंसर होगा, माता की भाववाचक हो जाएगी मातृत्व, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन संज्ञा का भेद नहीं है? भाववाचक संज्ञा, जातिवाचक, संख्यावाचक या समूहवाचक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, संख्यावाचक संज्ञा का भेद नहीं होता। संज्ञा के भेद होते हैं भाववाचक, जातिवाचक, समूहवाचक, निजवाचक। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं फ्रेंड्स। निम्न में से समूहवाचक संज्ञा है गिरोह, मंडल, दल या ये सभी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ऑप्शंस दे रखे हैं वो तीनों ही ऑप्शंस ऐसे हैं जो किसी समूह को बताते हैं। गिरोह भी यहाँ पे नंबर ऑफ पर्सन्स को बता रहा है, मंडल भी बता रहा है एंड दल भी यहाँ पर बता रहा है कि बहुत सारे लोगों का एक ग्रुप है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि तीनों ही यहाँ पे हमारे राइट ऑप्शंस हैं, तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट है कौन सा कथन सही नहीं है, हमें ये बताना है। संज्ञा शब्द लिंग वचन के अनुसार परिवर्तित होते हैं, संज्ञा शब्द अविकारी होते हैं, संज्ञा के पांच भेद होते हैं या कुछ सब संज्ञा शब्द आपस में परिवर्तित भी होते हैं। तो यहाँ पे हमें बताना है कि कौन सा इसमें से गलत है। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आए तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा रॉन्ग है, संज्ञा शब्द अविकारी होते हैं, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं।
मीठा से भाववाचक संज्ञा क्या बनेगी? मिठाई, मिठास, मिट्ठू या फिर मिट्ठ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि मीठे से जो इसका भाव निकल कर आ रहा है वो मिठास से है, जबकि मिठाई एक चीज का नाम है, एक वस्तु का नाम है। मिट्ठू प्यार से बोल दिया जाता है तोते को, और यहाँ पे मिठ कोई शब्द नहीं होता है, तो इसलिए मीठा से जो भाववाचक संज्ञा बनेगी वो होगी हमारी मिठास। नेक्स्ट आते हैं, कोयल शब्द किस संज्ञा का उदाहरण है? जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक या फिर द्रव्यवाचक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आए तो कोयल एक जाति को बताता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, मित्र शब्द से, मित्र से भाववाचक संज्ञा क्या बनेगी? मैत्री, मित्रता, मैत्रेयी या फिर मित्रनी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, मित्रता। मित्र से भाववाचक संज्ञा निकल कर आ रही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन व्यक्तिवाचक संज्ञा है? शिक्षक, महेंद्र, विद्यार्थी या फिर मंत्री। तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर पर आए तो बी हमारा राइट आंसर होगा, बी व्यक्तिवाचक संज्ञा यानी महेंद्र व्यक्तिवाचक संज्ञा हमें बता रहा है। नेक्स्ट है, घबराहट किस संज्ञा का उदाहरण है? व्यक्तिवाचक, समूहवाचक, भाववाचक या फिर द्रव्यवाचक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, भाववाचक। हमें ये घबराहट जो है वो हमारे भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है। नेक्स्ट है, भूकंप किस प्रकार की संज्ञा है? जातिवाचक, समूहवाचक, भाववाचक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स भूकंप जो है वो एक जाति को बता रही है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन द्रव्यवाचक संज्ञा है? वर्षा, किताब, घर या फिर पानी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आए तो ऑप्शन डी राइट आंसर है, पानी हमारा द्रव्यवाचक संज्ञा है। नेक्स्ट है, जातिवाचक संज्ञा नहीं है। अब हमें ये नहीं है बताना है, पक्षी, पशु, आदमी या फिर राम। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पक्षी जो है वो एक जाति को हमें बता रहा है, पशु भी हमें एक जाति को बता रहा है और यहाँ पर आदमी भी हमारी एक जाति को बता रहा है, जबकि राम जो है वो जाति को नहीं बता रहा है। तो ऑप्शन डी जो है हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, विजयदशमी कौन सी संज्ञा है? भाववाचक, जातिवाचक, समूहवाचक या फिर व्यक्तिवाचक। तो फ्रेंड विजयदशमी पर आए तो यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी, ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, वर्षा संज्ञा के किस भेद का शब्द है? व्यक्तिवाचक, द्रव्यवाचक, जातिवाचक या फिर समूहवाचक। तो फ्रेंड यहाँ पर अगर हम वर्षा की बात करें तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, द्रव्यवाचक।
नेक्स्ट आते हैं, निम्न में से कौन एक पृथक संज्ञा का उदाहरण है? रामायण, महाभारत, बाइबल या फिर किताब। तो यहाँ पे अगर हम पृथक संज्ञा की बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पर ऑप्शन डी अलग है, जबकि रामायण, महाभारत और बाइबल एक ही संज्ञा के उदाहरण है और किताब अलग संज्ञा के उदाहरण है, तो इसलिए डी हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक पृथक संज्ञा का उदाहरण है? शराब, शराबी, जल और तेल। तो फ्रेंड देखिए ए, सी और डी ये तीनों एक ही चीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जबकि शराबी जो है वो अलग है, ये एक व्यक्तिवाचक को बता रहा है, तो यहाँ पर सॉरी जातिवाचक है शराबी हमारा, इसलिए यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी शराबी। नेक्स्ट आते हैं, कबूतर किस प्रकार की संज्ञा है? जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक या फिर भाववाचक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम आए कबूतर किस प्रकार की संज्ञा है, तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए जातिवाचक संज्ञा है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक पृथक संज्ञा का नाम है? किताब, कलम, विद्यार्थी या फिर गीता। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी गीता हमारा पृथक संज्ञा का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है? प्रेम, प्रेमी, प्रेमिका या फिर बाजार। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए प्रेम। ये अलग है, जबकि प्रेमी, प्रेमिका और बाजार ये हमारा भाववाचक में आता है। नेक्स्ट आते हैं, शिष्टमंडल कौन सी संज्ञा है? भाववाचक, समूहवाचक, जातिवाचक या फिर व्यक्तिवाचक। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें शिष्टमंडल की, तो ये हमारा मंडल, देखिए आप यहाँ से मैच कर सकते हैं, मंडल है यानी कि समूह की बात की जा रही होगी, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, निम्न में से कौन जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है? आदमी, औरत, विद्यार्थी या फिर भारत। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा option number D Bharat. Next है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संज्ञा का उदाहरण नहीं है? शिक्षक, सोना, अच्छा या किताब। तो फ्रेंड राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अच्छा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन द्रव्यवाचक संज्ञा नहीं है? पानी, सोना, नदी या तेल। तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी नदी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन जातिवाचक संज्ञा है? महाभारत, जापान, भाई या लोहा। तो फ्रेंड यहाँ पे जातिवाचक की बात की जा रही है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है भाई। नेक्स्ट है।
भाव, दशा, धर्म, गुण या कार्य का बोध करने वाली संज्ञा कहलाती है। जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक या फिर द्रव्यवाचक। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है, ये हमारी कहलाती है भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट है, बालपन किस संज्ञा का उदाहरण है? जातिवाचक, भाववाचक, व्यक्तिवाचक या फिर समूहवाचक। तो फ्रेंड यहाँ पर जो बालपन है ये हमें बताता है भाववाचक को, तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, परिवार किस संज्ञा का उदाहरण है? जातिवाचक, भाववाचक, व्यक्तिवाचक या फिर समूहवाचक। तो फ्रेंड्स अगर हम परिवार की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, क्योंकि परिवार हमारे बहुत सारे लोगों का समूह होता है, इसमें बहुत सारे लोग रहते हैं, हमारे मम्मी पापा, दादा दादी, भाई बहन। तो यहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे लोगों का समूह है, इसलिए समूहवाचक को बता रहा है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भाववाचक संज्ञा नहीं है? क्रोध, लोभ, वीरता या फिर श्रृंखला। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, श्रृंखला हमारा भाववाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है। आई होप फ्रेंड्स सारे क्वेश्चंस आपको क्लियर हो रहे होंगे, साथ ही साथ बहुत इजी है। मोहन स्कूल जा रहा है, इस वाक्य में मोहन क्या है? जातिवाचक, समूहवाचक, व्यक्तिवाचक या फिर भाववाचक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये है व्यक्तिवाचक संज्ञा। नेक्स्ट है, आम में मिठास है, इस वाक्य में मिठास क्या है? भाववाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा या फिर जातिवाचक संज्ञा। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें आम में मिठास है, तो मिठास जो है वो हमारे भाव को बता रहा है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये मोर नाच रहा है, इस वाक्य में मोर है। तो फ्रेंड्स मो, मोर को बताना है मोर क्या है, भाववाचक है, जाति सॉरी व्यक्तिवाचक है, द्रव्यवाचक है या फिर जातिवाचक है। तो फ्रेंड्स मोर नाच रहा है में हमें बताना है मोर, तो ये एक जाति को बता रहा है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का प्रैक्टिस सेट। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स का शेयर कीजिए। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, और किसी तरह का कोई डाउट है या कोई आप सजेशन देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए, मैं वहाँ भी आपको प्रैक्टिस सेट दे रही हूँ, तो आप उनको सॉल्व कीजिए। और फ्रेंड्स के कोई भी टॉपिक हो जो आप कवर करवाना चाहते हैं जिसको मैं मिस कर रही हूँ, तो आप प्लीज़ उसे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं जरूर कोशिश करूँगी उस पर वीडियो बनाने की। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलती हूँ आपसे और भी अच्छी वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।